हलो दोस्तो वेलकम तो आर यूट्यूब चैनल टेस्टी फूड स्टोरी आपने आइस्क्रिम कॉन तो बहुत खाये होंगे लेकिन आज हम आपको खिलाने वाले हैं मसाला कॉन जिसे बाजी कॉन भी कहते हैं तो अगर आप बाजी कॉन का टेस्ट लेना चाहते हैं तो एंड तक इस वीडियो में बने रही है और अगर आपको बाजी कॉन अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ताकि आपको ऐसे ही नई नई डिशिस के वीडियो लगातार मिलते रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं त्य यहां पयदो रहें इंगर गर से रेडिन बन के आता है लेकिन जो जो इसमें फिर जो मसाला पड़ता है तो वो यहां पर रेडि होता है देखिए वो लिए जैनला बना देशना पbnत 2 तवे के उप़र मसाला डाल जयेए यह उसके बाद लीनट्स डाला है, थोड़ा सा ग्रीन चटनी डालेंगे, ग्रीन चटनी डालेगा अभी इसमें, तनिया और उसका होता है, थोड़ा सा इसमें स्पाइसी करना है तो, ये तीखा चटनी डाला है, अभी इसको थोड़ी जेर जरम करना वड़ेगा, इसको बड़ा म सब्सक्राइब गरम हो गया है अभी इसके उपर बुड़ा ओनियन डालेंगी यह ओनियन डल रहा है उपर से इसको बुड़ा अटियो मिख्षर लेंगे बड़ा इसको मिक्स हो रहा है तो ये कछ्छी दाबेली सेंटर पे आपको different kind of dishes मिलेंगी, जो मेरे इसाफ से आपको एक जग़ कही मिलने वाली नहीं है, यहां पे आपको masala corn भी मिल रहा है, masala toast भी मिल रहा है, और दाबेली से भी different flavor मिल रहा है, तो मेरे इसाफ से एक बार तो यहां पे आपको जरूर और इसको पील कर रहे हैं अभी थोड़ा चट्नी ढालकि और शेव डाल दे लेका फिर सब्सकुर्स पर शेव डालेका तो अभी एक अब ये शेव डाले किया था अब शेव डालेका अब कर देंगे। गर यह है उसके ऊपर फिरम सेव डालेंगे, इसके आपर सेव डालेंगे, चाब मसला डालेंगे, यह रेडिया हो गया, यह रेडी हो गया, देखने में तो अच्छा लग रहा है, मैं भी खाने वाला इसको. पार्सल पी हो सकता है। तो यह सब आइटम पार्सल भी एवलेबल है, अगर आपको पेक करके ले जाना है, तो आप ले जा सकते है। उसको प्रोपर पेंकर के आपको दिया जाता है। देखे हैं एसको… इसको पैक कर देंगे यह पॉलेथिन उपपर डाल के रैप कर रहे है उसको तो बता ना उसको जो पैक हो गया उसको देखे इस तरह से पैकिंग हो गया तो यह बीड़ेगा भी नहीं और आप गर पे जागे भी इसका आनन्द ले सकते हो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स पर वाचिंग